Hey guys, welcome back to study medium channel. अगर आप झारखंड के कोई भी एग्जाम निकालना चाहते हो तो ये सीरीज आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस सीरीज में आपको 5000 इंपॉर्टेंट jharkhand gk कराए जा रहे हैं। अगर आप पूरी सीरीज को देख लेते हो तो गारंटी है कि एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो पहला क्वेश्चन है, अंग्रेजों ने किस विद्रोह को कुचलने हेतु उनकी भूमि को 1824 ईस्वी में दामिने कोह में परिवर्तित कर दिया था? ऑप्शन ए चेरो विद्रोह, ऑप्शन बी पहाड़िया विद्रोह, ऑप्शन सी भूमिज विद्रोह एंड ऑप्शन डी सफाहोड़ विद्रोह। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पहाड़िया विद्रोह। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड की किस नदी को देव नदी के नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है Damodar, option B Swarnarekha, option C Son and option D Shankh. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है दामोदर। दामोदर को देव नदी के नाम से जाना जाता है, इसी के नाम पे दामोदर पड़ा है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड के कुल क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत क्षेत्र में खेती होती है? ऑप्शन है 20.78%, option B 22.68%, option C 23.69% and option D 24.78%। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 22.68%। ठीक है, ये एग्जैक्ट याद रखना है क्योंकि पॉइंट के बाद जो डिजिट है ये पूरा का पूरा पूछेगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड की एकमात्र कौन सी नदी स्वतंत्र रूप से बंगाल की खाड़ी में गिरती है? ऑप्शन है Barakar, option B Ajay, option C Swarnarekha and option D Amanat. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option C Swarnarekha. Next question है, झारखंड में कितने क्षेत्रीय विकास प्राधिकार है? ऑप्शन है 3, option B 4, option C 5 and option D 6। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option C 5। Okay, next question है, जमशेदपुर किस नदी के किनारे अवस्थित है? ऑप्शन है स्वर्णरेखा एवं खरकई, ऑप्शन बी दामोदर एवं भेड़ा, ऑप्शन सी शंख एवं अमानत एंड ऑप्शन डी बराकर एवं खरकई। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए स्वर्णरेखा एवं खरकई के बीच जमशेदपुर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस जेल में बिरसा मुंडा की मृत्यु हैजे से हुई थी? ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से बहुत बार पूछा गया है। ठीक है, किस जेल में बिरसा मुंडा की मृत्यु हैजे से हुई थी? और ये भी पूछा जाता है कि बिरसा मुंडा की मृत्यु किस रोग से हुई थी। ठीक है, ऑप्शन है Deoghar, option B Hazaribagh, option C Patna and option D Ranchi. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option D Ranchi. Next question है, मरांग गोमके किस व्यक्ति का दूसरा नाम था? ये भी वेरी इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन है Jaipal Singh, option B Birsa Munda, option C Shibu Soren and option D Ramdayal Munda.
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए जयपाल सिंह। ठीक है, मरांग गोमके जयपाल सिंह का दूसरा नाम था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे धरती आबा मतलब धरती के पिता कहा जाता है? ये पूछा जाएगा। धरती आबा किसका दूसरा नाम था? Option A Sidhu Kanhu, option B Jatra Bhagat, option C Telanga Kharia and option D Birsa Munda. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी बिरसा मुंडा। बिरसा मुंडा को धरती आबा बोला जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताना भगत आंदोलन की शुरुआत किसने की थी? ऑप्शन ए जतरा उरांव ने, option B Kartik Oraon, option C Kunal Oraon and option D Birsa Oraon. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option A Jatra Oraon. Next question है, चिर्रा, लारवा, केदार तथा कोक किस नदी की सहायक नदी? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, जितने भी सहायक नदी है वो बहुत बार पूछे जाते हैं। Option A Barakar, option B Sankh, option C Gumani and option D Ajay. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी शंख। शंख नदी की ये सहायक नदियाँ होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिरनी जलप्रपात किस जिले में स्थित है? Option A Gumla, option B Koderma, option C Purvi Singhbhum and option D Paschim Singhbhum. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी पश्चिमी सिंहभूम में हिरनी जलप्रपात स्थित है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोर या मयूराक्षी नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? मयूराक्षी नदी को ही मोर नदी भी बोला जाता है। Option A Deoghar, option B Palamu, option C Ranchi and option D Chatra. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option A Deoghar. Next question है, झारखंड में वर्तमान में प्रशासनिक विभागों की संख्या कितनी है? Very important question. Option A 25, option B 27, option C 31 and option D 40। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 31। ठीक है, झारखंड में वर्तमान में प्रशासनिक व्यवस्था 31 है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मयूराक्षी नदी अपनी आरंभिक अवस्था में किस नाम से जानी जाती थी? Option A Motihari, option B Mayur, option C Jamuniya and option D Tilave. Very important questions. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मोतिहारी। ठीक है, मयूराक्षी नदी को पहले मोतिहारी बोला जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोल विद्रोह 1831 से 1832 का तत्कालिक कारण क्या था? ऑप्शन ए राजस्व में वृद्धि, ऑप्शन बी बेरोजगारी में वृद्धि, ऑप्शन सी धार्मिक मामलों में हस्तक्षेप एंड ऑप्शन डी आदिवासी महिलाओं के साथ हो रही बदसलूकी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी आदिवासी महिलाओं के साथ हो रही बदसलूकी के कारण कोल विद्रोह हुआ था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, खरवार आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? Option A Ganga Narayan Singh, option B Arjun Singh, option C Bhagirath Manjhi and option D Gopal Rai. ये भी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option C Bhagirath Manjhi.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, धनबाद के सरदार के नाम से कौन सी जनजाति जानी जाती है? ऑप्शन है Bhumij, option B Baiga, option C Gond and option D Mahali. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option A Bhumij. Next question है, झारखंड की कौन सबसे प्रचलित जनजाति लोहकर्मी भी थी? Option A Chik Baraik, option B Birhor, option C Baiga and option D Asur. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी असुर। ठीक है, एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, चामबंदी संस्कार किस जनजाति में पाया जाता है? ऑप्शन ए असुर में, option B Bijaria, option C Kharia and option D Khond. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए असुर। तो इस सीरीज में सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को ही कलेक्ट किया गया है। अगर इतना कर लेते हो तो आपका एक भी क्वेश्चंस नहीं छूटने वाला एग्जाम में। वीडियो यहीं तक है, अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिएगा और सारे पार्ट देखना हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.